क्या आप जानते हैं कि आपके नाम से कितने सिम चल रहे हैं? क्या आप ये जानते हैं कि आपका जो सिम चल रहा है क्या आप यूज कर रहे हैं या कोई दूसरा यूज कर रहा है? नहीं जानते होंगे। और इसी चक्कर में बहुत सारा फ्रॉड हो जाता है। तो हाय गाइस, मैं bd और आप देख रहे हैं BDZONE. तो आज हम इस video में आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से आप यह जान सकते हैं कि आपके नाम से कितने sim card चल रहे हैं। साथ में आपको इस video से यह भी पता चलेगा कि आपका sim card किसी दूसरे के नाम पे है या नहीं है, और ये भी आप सीख पाएंगे कि किस तरह से यदि कोई अलग sim card आपके नाम से है और कोई दूसरा चला रहा है तो आप उसको किस तरह से परमानेंटली बंद करवा सकते हैं। तो आज के ये इसी टॉपिक पे ये video बना है और संपूर्ण रूप से आपको हम समझाएंगे और बताएंगे कि किस तरह से आप अपने sim card का ब्यौरा जान सकते हैं और कोई भी आपका सिम यदि बाहरी आदमी यूज कर रहा है या फिर एक्स्ट्रा सिम पड़ा हुआ आपके नाम से, तो किस तरह से तत्काल उसको बंद करवा सकते हैं। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन में और सीखते हैं कि किस तरह से आप अपना sim card check कर सकते हैं और एक्स्ट्रा sim card को बंद करवा सकते हैं।
तो हाँ गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे हमने गूगल क्रोम को ओपन कर लिया है और sim card check करने के लिए गूगल क्रोम में आपको टाइप करना है TAFCOP और सर्च बार पे क्लिक कर देना। और सबसे पहला लिंक देखिए आएगा TAFCOP consumer portal, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। ये सरकारी है, भारत सरकार का वेबसाइट है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपके नाम से कितने सिम है और कौन सा सिम को आप रखना चाहते हैं, कौन सा सिम को आप बंद करना चाहते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ये बॉक्स देख रहे हैं, यहाँ पे अपना प्रेजेंट, तो यहाँ पे एक मोबाइल नंबर जो प्रेजेंट में आप यूज कर रहे हैं उसे डालने के बाद गो पे क्लिक कर दें। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिलअप किए हैं उस पर एक ओटीपी आएगा, उसे इस बॉक्स में डाल देना है और वैलिडेट पे आपको क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा और list of mobile number registered on your ID, यहाँ पे सारा ब्यौरा आपको दिखने लगेगा। यहाँ पे देखिए इस व्यक्ति का जिसका मैंने मोबाइल नंबर डाला था उसके नाम पे चार चार सिम चल रहे हैं।
तो फ़िलहाल जो है इनमें से आप यह चीज़ जान सकते हैं कि कौन SIM आप यूज कर रहे हैं, कौन SIM आप नहीं यूज कर रहे हैं। जो SIM यूज नहीं कर रहे हैं फिर भी यहाँ शो कर रहा तो इसका मतलब है कि वह मोबाइल नंबर, वह sim card आपका चालू है। उस स्थिति में आपको क्या करना है ये भी चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। तो यदि आपको ऐसा दिखे कि आपका कोई अलग sim card चालू है जो आप यूज नहीं कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि वह sim card कोई दूसरा यूज कर रहा है आपके नाम से। तो फ़िलहाल आपको तुरंत उसको बंद करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना है, जिस sim card को आप बंद करना चाहते हैं, यहाँ देख रहे हैं एक बॉक्स है, उस पर टिक मार्क कर दें और यहाँ पे बीच में देखिए नॉट रिक्वायर्ड लिखा है, उस पर क्लिक कर दें। उससे पहले दोस्तों आप ये चीज़ यहाँ पे देखिए नेम ऑफ यूज़र, वहाँ पे आपको जिस व्यक्ति के नाम से यह SIM यानी कि आपका है तो आप अपना नाम यहाँ पे टाइप कर दें। टाइप करने के बाद रिपोर्ट पे क्लिक कर दें। अब देखिए यहाँ पे लिखा है report submitted track ticket ID number refer number इतना। ये चीज़ आप अपने पास नोट करके रख लें ताकि आप भविष्य में यदि स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो इससे आपको स्टेटस चेक करने में मदद मिलेगी। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से TAFCOP जो भारत सरकार का है, देखिए दूरसंचार विभाग डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन का ये ऑफिशियल साइट है, ये भारत सरकार का है, इसके मदद से आप चेक कर सकते हैं।
तो उम्मीद है कि आपको ये video अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो यदि हेल्पफुल रहा है तो आप इसको एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा और इसी तरह का और भी video देखने के लिए हमारे चैनल BDZONE को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तो मिलते हैं अगले एक और नए video के साथ, तब तक के लिए बाय।